मानिय मोधी जी ने विकसित भारत का सपना इस देश को दिखाया है विकसित भारत में विकसित गोवा होना चाहिए है अमारा सपना है अभी केजरिवाल जी को अंदर से बाहर या बाहर से अंदर इससे कुछ फरक नहीं पढ़ने वाला है क्योंकि केजरिवाल के उपर किसी का भी भरोसा नहीं रहा है पूरे दिल्ली में महिला सेफ नहीं है यही दिखाता है इसलिए मुझे लगता है कि इस तरह के जिस राज्य में महिला सेफ नहीं है महिला का संदमान नहीं हो रहा है तो लोगों को अभी पता चल चुका है लोग इनको घर का रस्ता दिखाने वाले हैं जबी सबी ब्रश्टाचारी लोगों को ब्रश्टाचार करना होगा तो कॉंग्रेज के साथ ही जाएंगे हमारी साथ खास बातचीत के लिए गोवा के मुख्य मंतिरी परमोच सावन जी हैं जिन्नों ने गोवा को लगातार विकास के पत्पर लेके जा रहे हैं और अब उनका टार्गेट है दो हजार सैंथिस का गोवा विक्सित सर आखिरी ये गोवा विक्सित के आहा है और हमारे साथ बात करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद जनतंते टीवी पे 2047 का आपने गोवा विक्सित रखा है उसमें क्या क्या होगा मानने मोदी जी ने विक्सित भारत का सपना इस देश को दिखाया है विक्सित भारत में विक्सित गोवा होना चाहिए है अमारा सपना है इसलिए आगे 25 साल के लिए जो रोड मैप भारत देश का रहेगा उस रोड मैप में गोवा आना जरूरी है और उसी के साथ साथ चाहे मानने मोदी जी इंफ्रास्ट्रक्चर डवलोप्मेंट और यूमन डवलोप्मेंट दोनों की बात हमेशा के लिए करते हैं वही इंफ्रास्ट्रक्चर डवलोप्मेंट और यूमन डवलोप्मेंट करने के लिए मानने मोदी जी के साथ साथ विकसित भारत का सपना साकार होते होते विकसित गोवा का भी सपना साकार हो जाए इसलिए हमने तैयारिया स्टार्ट कर दी हैं जिस तरह से विकसित भारत हो जाएगा उसी तरह से विकसित गोवा का फाउंडिशन स्टोन जो अभी डाला है वो आगे 2047 तक विकसित गोवा का सपना साकार होगा सर आपसे हरदम मुलाकात होती है खास तोर पर नोंबर का या दिसंबर का जब फिल्म फेस्टेवल होता है उस टाइम जो गोवा का मोहल होता है जाहरी सी बाते की विदेशों से पूरा अगर कहा जाएं कि वर्ल्ड से लोग वहां आते हैं और गोवा को देखते हैं गोवा और वहां पर्टे बढ़ेंगे और खास तोर पर जो विकास हो रहा है खास तोर पर चाहें वो नहीं नहीं पूल बने हो या जो अब ही डबलש डेकर फ्लाइवर जो बना था एक तरीके से कहा जाए कि वो गोवा के हिथिहास में था कि उस तरीके का फ्राइवर बहुत गोवा में नहीं था। उसको जिस तरीके से आपने फिल्म फेस्टिवल को लगतार सेक्सेस कर रहें। उसके पीछे की क्या मन्सा है और इस बार क्या खास होगा गोवा के लिए। आप बात कर रहे हैं International Film Festival के आप बात कर रहे हैं G20 event के गोवा हमेशा के लिए the foreign tourist और Indian tourist के लिए गोवा ए destination प्रीफर करता है और मान्य मोदी जी के double engine के सरकार के कार्यकाल में इसके infrastructure में और ज्यादा भर बढ़ गई हैं चाहे हो infrastructure development in roads, roads, hospitals, super speciality hospital, आयूश hospital, tourism infrastructure हम double engine के सरकार के कार्यकाल में पूरी कर सके हैं इसलिए इससे आगे international और national event साकार करने के लिए चाहे हो convention center हो इस तरह के event organize करने के लिए गोवा अभी infrastructure ready कर रहा है मुझे लगता है आगे आने वाले तीन-चार साल में इस तरह का जो international हम माईस tourism की जब बात करते हैं वो tourism host करने के लिए गोवा का infrastructure हम तयार कर रहे हैं इवन दो इस तरह के not only the infrastructure और human resource भी जो चाहिए वो तयार करने का काम हैने गोवा government कर रही है केंडर सरकार के साथ इसी साथ मैं एक ही बात कहूंगा कि गोवा में हम जब human resource की बात करते हैं तो water sports institute हो या the hotel management institute हो इस तरह की international international institution अभी गोवा में establish हो रही है सर अब इस पर थोड़ा सा गोवा सहट के कि आप दिल्ली में है और जिस तरीके से आपका रोड शो होता है उसमें खास तोर पर देखा जा तो कई जगा आपने रोड शिया और भीड इतनी है जाहर तरह क्योंकि दिल्ली के बात हो रही है दिल्ली में 2014 में भारती जनता पर्टी को साथ सीटे 2019 में साथ सीटे आपने अभी तद जहां जहां चुना रोड शो किया उसमें क्या लग रहा है कि इस बार भी जो 2014, 2019, 2024 में भी सातों सीटे दिल्ली को मीरेगी 100% मैं 3 दिन से दिल्ली में हूँ, 5 सिटों पे मैं खुद जा के आया हूँ मैं 7 के 7 सिट भारती जन्ता पार्टी को मिल रहे हैं अलड़ी वो भारती जन्ता पार्टी के पास ही थे अभी केजरिवाल जी को अंदर से बाहर या बाहर से अंदर इससे कुछ फरक नहीं पढ़ने वाला है क्योंकि केजरिवाल के उपर किसी का भी भरोसा नहीं रहा है दिल्ली वासियों का भी विश्वास है और गैरेंटी कोई दे रहा है तो मोदी जी के गैरेंटी के ओपर बरोसा है इसलिए मुझे लगता है कि फिर एक बार यहां सातों के सातों सिर्थ भारती जन्ता पार्टी जीत रही है और दे नेक्स्ट यहां पे आने वाली सरकार वो डबल इंजिन की सरकार रहेगी भारती जन्ता पार्टी की सरकार रहेगी यह मैं दावे के साथ कह सकता हूँ वो डिलिट हो जाता है, उनके जो पी होते हैं, वो अपना फोन जो है, फॉर्मिट कराने के लिए, बॉम्बे चले जाते हैं, महिलाओ के साथ आम आधी पार्टी कि इतनी बेरहमी की भी खाई दे रही है। यहीं दिखाता है, इसलिए मुझे लगता है कि इस तरह के जिस राज्य में महिला सेफ नहीं है, महिला का संदमान नहीं हो रहा है, तो लोगों को अभी पता चल चुका है, लोग इनको घर का रस्ता दिखाने वाले हैं। लगतार कॉंग्रिस जो है वो आरूप लगा रही है कि बीजेपी को 400 सीट आएंगी तो सविधान कतम कर देंगे अरविंद केजिवाल जो सबसे बड़े दुस्मन थे कॉंग्रिस के वो एक साथ में अखली शादो है अखली शादो मंच से कहते हैं कि कॉंग्रिस पार्टी करना होगा को वो वो कॉंग्रेस के साथ जाएंगे अदरवाइथ और वर किसी के साहत नहीं जा सकते है इसलिए चाहे वोकिलेशादव हो या चाहे वो केजरिवाल हो अभी वो कॉंग्रेस के साथ ब्रष्टाचार करने के लिए एकटा हुए हैं लेकिन रही बात उनको कभी सत्ता मिलने वाली नहीं है क्योंकि बाबा साहिब का है जो सव्विधान का अपमान करने वाली कोई पार्टी है तो कॉंग्रेस पार्टी है ऐसा मुझे लग रहे हैं तरीके से पूरे देश में पूरे वर्ल्ड मता जा कि भव्वे रामंदी का स्थाफना हुआ और भारती जुन्ता पार्टी के मैनिफेस्टों में भी था आप कि पूरी कैबिन्ट और आप खुर गयते हैं वहां दर्शन करने के लिए अब पिरंका गांदी कहती है हाला कि पूरी कॉंग्रेस कहती है कि रामंदी बीजेपी ने नहीं बनाया है और लगतार वह आरूप लगाती है भगवार को लेकर कि यह सिब बीजेपी का पैटेंट ह अब पिरंका गांदी कहती है कि हाँ कहीन न कहीं गलती हुई है हम रामंदी में दर्शन करने नहीं गए और कहीन कहीं कॉंग्रेस में ऐसा लगए कि अंजूर नहीं पूट जादा हो गया अभी लेट हो गया मुझे लगता है उनको इन्विडिशन दिया था तब ही कम से कम मंदिर तो नहीं बना पाए कम से कम राम लल्ला के दर्शन को तो जाना चाहिए ताभी लोगों को पता चला है कि यह राम भक्तन नहीं है यह वोटो के लिए ही राम भक्ति करते हैं और राम का पूजन करते हैं लेकिन वो खुद राम लल्ला के दर्शन के लिए भी नहीं ग भारत वर्ष में राम राज्य हैं और आगे भी राम राज्ज़ रहेगा ऐसा मुझे लगता है तो राम राज्ज्य है और राम राज्जी रहेगा 2047 का विक्सित भारत और 2047 न management का घ्वान ऻ्लम और आज के लिए इतना ही हमार साथ है गोआ के लोगत्रिय मुख्यमंतिरी परमुस्तावन